Hello everyone, welcome to CivilStap Himachal. तो आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं जनरेशंस ऑफ कंप्यूटर्स, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर ले और ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपके तक हर एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो दोस्तों Generations of Computer जो है it is a part of history of computers. जब हम एक चैप्टर पढ़ते हैं हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर, उसमें एक सब टॉपिक होता है जनरेशंस ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कितनी जनरेशंस हैं कंप्यूटर की, कैसे कैसे उनमें चेंजेस आए हैं, स्पीड में कैसे इफेक्ट पड़ा, प्रोसेसर्स कैसे चेंज हुए हैं, कौन से कंप्यूटर किस जनरेशन के हैं, लैंग्वेज कैसे बिल्टअप हुई है, वो सब कुछ आज के लेक्चर में हम देखें, देखने वाले हैं। तो एक ब्रीफ हिस्ट्री आपको मिल जाएगी कंप्यूटर्स की यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का लेक्चर। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों मैं टेबल आपके साथ शेयर कर रहा हूं। इस टेबल में हर एक इंफॉर्मेशन है, जैसे फर्स्ट जनरेशन है, second generation, third generation, fourth and fifth generation. तो हमें यहाँ पे ये चीज तो क्लियर हो चुकी है कि there are total five generations in computer, कि कंप्यूटर की टोटल पांच जनरेशंस हैं, ठीक है। उसके बाद कौन-कौन से टाइमलाइन पे ये जनरेशंस आई थी, ठीक है। इसके अलावा उसमें सर्किट क्या यूज होते हैं, हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव है सर्किट देखेंगे, मेमोरी कैपेसिटी देखेंगे, प्रोसेसिंग की स्पीड देखेंगे, कौन-कौन सी लैंग्वेज यूज होती थी वो देखेंगे। इसके अलावा एग्जाम्पल चेक करेंगे कि कौन-कौन से कंप्यूटर थे जो इस पर्टिकुलर जनरेशन में पूछे गए थे। तो दोस्तों शुरू करते हैं फर्स्ट जनरेशन से। तो फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर की अगर हम बात करें तो इसका जो टाइमलाइन है that is 1940 to 1956, ठीक है, 1940 टू 1956 से, ठीक है। इसमें जो कंप्यूटर यूज हुए थे that is UNIVAC and EDVAC, UNIVAC and EDVAC. Full forms usually exams में पूछी जाती हैं। यूनिवैक क्या होता है? Universal automatic computer, and EDVAC होता है electronic discrete variable automatic computer, ठीक है। तो इसकी फुल फॉर्म मैंने यहां भी लिखी हुई है, तो आप यहां से पढ़ सकते हो, electronic discrete variable automatic computer, ठीक है। तो पहली जनरेशन 1940 से लेकर 1956 तक दो कंप्यूटर इसमें ज्यादा फेमस थे, यूनिवैक एंड एडवैक, ठीक है। काफी बड़े-बड़े कंप्यूटर होते थे ये। बड़े कंप्यूटर का मेरा मीनिंग ये है कि इनकी जो एरिया ये जो कवर करते थे ऑलमोस्ट 2000 स्क्वायर फीट, जितना आम आज के टाइम पे जो अपार्टमेंट्स होते हैं, जो आपका घर होगा वो लगभग 1500 टू 1600 स्क्वायर फीट में होता है, जो नॉर्मल टू बी एच के होता है। तो उतना बड़ा ये सिर्फ एक कंप्यूटर हुआ करता था, ठीक है। तो इसमें जो सर्किट यूज होते थे that is vacuum tube. तो कुछ इस तरीके से दोस्तों ये होते हैं वैक्यूम ट्यूब। अब देखने में ये छोटी लग रही होंगी लेकिन ये बहुत बड़ी-बड़ी ट्यूब्स होती थी, ठीक है। और इसमें जो मेन सर्किट जो काम करता था वो वैक्यूम ट्यूब्स के द्वारा ही किया जाता था, ठीक है। अगर हम मेमोरी की बात करें दोस्तों तो 20 केबी इनकी मेमोरी होती थी, 20 केबी। आप खुद मान के देखो कि क्या होता है 20 केबी। आजकल टीवी के जमाने में, जीबी के जमाने में हम केबी की बात कर रहे हैं अभी। तो जब कंप्यूटर का स्टार्ट हुआ था, जो पहली जनरेशन जब आई थी तो मेमोरी थी 20 केबी, सबसे कम मेमोरी थी, ठीक है। Then after processing speed की बात करें तो 300 आईपीएस पर सेकेंड, Sorry three three hundred IPS. IPS क्या होता है? इंस्ट्रक्शंस पर सेकंड। ये फुल फॉर्म ही लिखी हुई है मैंने नीचे। आईपीएस का मीनिंग क्या होता है? इंस्ट्रक्शंस पर सेकंड। मतलब ये जो कंप्यूटर था ये एक सेकंड में 300 जो है इंस्ट्रक्शंस को ले सकता था। उसके बाद अगर हम बात करें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की, तो देखो फर्स्ट जो हमारे पास जनरेशन थी उसमें कोई भी ऐसी लैंग्वेज नहीं थी जो आज के टाइम पे हम यूज करते हैं। तो उस टाइम पे जो लैंग्वेज थी वो थी मशीन लैंग्वेज, ठीक है। मशीन लैंग्वेज को आप बाइनरी लैंग्वेज भी कह सकते हो, यानी कि जीरो और वन, जीरो और वन, ठीक है। और ये जो लैंग्वेज होती है ये सिर्फ मशीन ही समझ सकती है, एक इंसान इसको नहीं समझ सकता है, ठीक है। It is, ये जो लैंग्वेज है इसको समझने के लिए के लिए क्या चाहिए हमको? सीपीयू। सीपीयू ही इसको समझता है, ठीक है। और इसको कंप्यूटर की अपनी लैंग्वेज कह सकते हो या मशीन लैंग्वेज कह सकते हो, या फिर आप ये भी कह सकते हो कि ये वो लैंग्वेज होती है जिस जिस पे कंप्यूटर डायरेक्ट रिस्पॉन्ड करता है, ठीक है। डायरेक्ट रिस्पॉन्ड जब कंप्यूटर करता है किस लैंग्वेज पे करता है? मशीन लैंग्वेज पे, ठीक है। जीरो का मतलब होता है ऑफ, वन का मतलब होता है ऑन, ठीक है। जीरो और वन पे ये काम होता है। Then after अगर हम बात करें एग्जांपल्स की, तो यूनिवैक एंड एडवैक वो हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। तो इनकी फुल फॉर्म याद रखना, यूनिवैक होता है universal automatic computer and EDVAC क्या होता है? Electronic discrete variable automatic computer, ठीक है। Then after देखो सेकंड जनरेशन, जब पहली जनरेशन खत्म हुई 1956 में, तो सेकंड जनरेशन जब आई तो कुछ अपग्रेड्स हुए उसमें। अब अपग्रेड कैसे होंगे? देखो पहला जो कंप्यूटर था वो था बहुत बड़ा सा, ठीक है। तो सबसे पहले तो उसके साइज को थोड़ा छोटा किया गया, ऑब्वियसली साइज को छोटा करना जरूरी था। तो सबसे पहले क्या किया गया दोस्तों, यहाँ पे वैक्यूम ट्यूब्स की, ट्यूब्स की जगह पे लगाया गया ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर आए थे सेकंड जनरेशन में, कुछ इस तरीके से होता है दोस्तों ट्रांजिस्टर। ये रहा ट्रांजिस्टर आपके पास, तो वैक्यूम ट्यूब की जगह पे यूज किया गया ट्रांजिस्टर, ठीक है। तो सर्किटरी चेंज हो चुकी है, ठीक है। अगर मैं बात करूं मेमोरी कैपेसिटी की, तो कैपेसिटी भी थोड़ी सी इंक्रीज हुई। जैसे पहले 20 के बी था, बाद में क्या हो गया 128 के बी, ठीक है। बाद में जो इसकी मेमोरी बनी that is 128 KB. KB क्या होता है? किलोबाइट्स। केबी क्या होता है? किलोबाइट्स। I think ये चीज आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट देखो जी, नेक्स्ट है हमारे पास प्रोसेसिंग स्पीड। तो प्रोसेसिंग स्पीड के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं रहा था, पहले भी 300 इंस्ट्रक्शंस पर सेकंड फॉलो होती थी और अब भी 300 इंस्ट्रक्शंस ही वो कंप्यूटर ले पाता था, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की, तो दोस्तों याद रखना क्वेश्चन क्या बनता है कि कौन सी जनरेशन में जो हाई लेवल लैंग्वेजेस है वो इंट्रोड्यूस हुई, या फिर असेंबली लैंग्वेज जो है वो कौन सी जनरेशन में इंट्रोड्यूस हुई है। तो आंसर क्या आएगा हमारे पास? सेकंड जनरेशन, जो असेंबली लैंग्वेज थी, जो मेमोनिक कोड्स का जिसमें यूज होता था, ठीक है, असेंबली लैंग्वेज जिसको ट्रांसलेट करने के लिए, असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने के लिए जो असेंबलर का यूज किया जाता है, वो असेंबली लैंग्वेज सेकंड जनरेशन में आई थी, ठीक है। और इसके अलावा अर्ली हाई लेवल लैंग्वेजेस जैसे फो-, फोर्ट्रान है, कोबोल है, एल्गोल है, formula translation, common business oriented languages, ठीक है, तो ये भी कहाँ यूज हुई थी? सेकंड जनरेशन में आना शुरू हो चुकी थी, ठीक है जी, तो आई होप ये चीज आप सभी को समझ आ गई होगी। ठीक है, और यहाँ तक आते आते कुछ कंपनीज हैं जिन्होंने कंप्यूटर्स को बनाना भी शुरू कर दिया था, जैसे आईबीएम है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, तो उन्होंने 1401, seven, seven zero nine one, C D C thirty six hundred, UNIVAC, ये सारे कंप्यूटर जो है वो बनने शुरू हो चुके थे। ठीक है, तो फर्स्ट जनरेशन क्या थी, बहुत बड़े-बड़े कंप्यूटर थे, वैक्यूम ट्यूब्स लगी होती थी, ट्वेंटी के बी की सिर्फ इसमें मेमोरी होती थी, स्पीड भी बहुत स्लो है। ठीक है, लेकिन जब सेकंड जनरेशन आई 1956 से लेकर 1963 तक, तो उसमें क्या हुआ, एक तो सर्किट चेंज हुए, वैक्यूम ट्यूब की जगह पे ट्रांजिस्टर आना शुरू हो चुका था, मेमोरी थोड़ी सी इंक्रीज हुई है, then after processing speed same रही है, लेकिन इसमें जो रेवोल्यूशनरी था, जो रेवोल्यूशन था that is कि इसमें असेंबली लैंग्वेज यूज होनी शुरू हो चुकी थी, क्योंकि पहले कंप्यूटर्स में क्या होता था कि मशीन लैंग्वेज थी जो नॉर्मल इंसान के लिए समझना पॉसिबल नहीं था, बट असेंबली लैंग्वेज के आने से क्या हुआ कि कुछ कोड्स बनाने शुरू कर दिए एक इंसान के द्वारा, ठीक है, जिसमें इजीली हम समझ सकते थे उन पर्टिकुलर कोड्स को, उन, उन प्रोग्राम्स को। ठीक है, और इसके साथ एक क्वेश्चन और बनता है कि फर्स्ट प्रोग्रामर कौन था, who is the first programmer. तो मैं चाहूँगा कि आप कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर दें, मैंने लास्ट वीडियोस में उसके बारे में बताया जरूर हुआ है। ठीक है, तो फर्स्ट प्रोग्रामर आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। ठीक है जी, लेडी और आगे आपने बताना क्या है। ठीक है, उसके बाद देखो जी नेक्स्ट थर्ड जनरेशन की बात करें तो थर्ड जनरेशन तक आते आते कंप्यूटर काफी ज्यादा अपग्रेड हो चुका था। ये जो थर्ड जनरेशन है ये 1971 तक रही है। इसमें सर्किट में क्या चेंज हुआ, देखो पहले वैक्यूम ट्यूब, फिर ट्रांजिस्टर, फिर ट्रांजिस्टर्स को इन्होंने क्या किया, मर्ज करना शुरू कर दिया। मर्ज कैसे करना शुरू कर दिया, फिर आने लगी हमारे पास इंटीग्रेटेड चिप्स। जैसे एक ट्रांजिस्टर है, अब मल्टीपल ट्रांजिस्टर्स को इंटीग्रेट करके क्या बन गया हमारे पास, इंटीग्रेटेड चिप्स बननी शुरू हो गई, जिनको आईसी कहते हैं हम। हम कई बार बोलते हैं ना कि आईसी सड़ गया किसी चीज का, तो वो क्या होता है, इंटीग्रेटेड सर्किट। आज भी ये चीज कई इंस्ट्रूमेंट्स में यूज की जाती है, आईसी बोलते हैं जिसको। ठीक है, इसको क्या बोला जाता है, इंटीग्रेटेड सर्किट। ठीक है, उसके बाद मेमोरी में क्या हुआ, मेमोरी एक एमबी होगी, पहले केबी तक हम घूम रहे थे, अब हम एमबीज में आ चुके हैं। एमबी क्या होता है, मेगाबाइट। ठीक है, 1024 KB is equal to 1 MB। ठीक है, देन आफ्टर क्या हुआ, मेमोरी कैपेसिटी की अगर हम बात करें तो इसमें मैग्नेटिक कोर मेमोरी यानी कि LSI and VLSI high capacity use होने शुरू हो चुके थे। ठीक है, अब ये एलएसआई, एलएसआई क्या होता है और वीएलएसआई क्या होता है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है आपसे। तो एलएसआई होता है बेटा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, ठीक है, और ये क्या होता है, very large scale, sorry मैं थोड़ा सा गलत आ चुका हूं, मैं फोर्थ जनरेशन पे आ चुका हूं। थर्ड जनरेशन की अगर हम बात करें तो थर्ड जनरेशन में प्रोसेसिंग स्पीड जो थी वो थी वन एम आई पी एस, जो उसकी मेमोरी कैपेसिटी थी थर्ड जनरेशन की दैट इज वन एम बी। ये फोर्थ जनरेशन का, इसका बाद में बात करेंगे जो आज भी हम यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो थर्ड जनरेशन में जो प्रोसेसिंग स्पीड थी वो क्या थी, वन एम आई पी एस, मतलब मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड। ये सबसे बड़ा रेवोल्यूशन था भाई कि पहली दो जनरेशन में 300 की सिर्फ इंस्ट्रक्शन लेता था एक सेकंड में, बट अब क्या हुआ, एक मिलियन इंस्ट्रक्शंस लेना शुरू कर दिया। एक मिलियन मतलब 10 लाख। और ये कैसे पॉसिबल हुआ, जब हमने ट्रांजिस्टर्स को इंटीग्रेट करके क्या बना दिया, इंटीग्रेटेड चिप्स, ठीक है जी। तो उससे क्या हुआ, जो हमारी स्पीड थी वो ऑटोमेटिकली क्या होगी, इंक्रीज होगी, बहुत ज्यादा, मिलियन टाइम्स ही कह सकते हो आप, लगभग एक लाख गुना इंक्रीज हो चुकी थी आपकी स्पीड, ठीक है। उसके बाद प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की बात करें तो थर्ड जनरेशन में पोर्टेबल लैंग्वेजेस का इंट्रोडक्शन हो गया, ठीक है। पोर्टेबल लैंग्वेज क्या होती है, वो प्रोग्राम जो मल्टीपल जगह पे यूज किए जा सकते हैं, वो वाली लैंग्वेजेस, ठीक है। जैसे सी है, सी प्लस प्लस है, आज भी हम इनको पढ़ते हैं, आपके सिलेबस का पार्ट भी है सी और सी प्लस प्लस, और ये कहाँ इंट्रोड्यूस हुई थी, थर्ड जनरेशन में, ठीक है। और यहाँ पे जो कंप्यूटर की एग्जांपल है दैट इज आईबीएम 360। अब ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है सिर्फ कि फर्स्ट जनरेशन में कौन से कंप्यूटर थे, सेकंड थर्ड फोर्थ में ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो थर्ड जनरेशन तक हमने पढ़ लिया। नेक्स्ट देखिए फोर्थ जनरेशन। अब फोर्थ जो जनरेशन है वो 1971 से लेके आज तक ये चल रही है, ठीक है। जो बिल्कुल ही लो लेवल के कंप्यूटर्स होते हैं उसमें फोर्थ जनरेशन का ही सारा सिस्टम फॉलो होता है अभी भी, ठीक है। तो इसमें क्या थे दोस्तों, माइक्रो प्रोसेसर आने शुरू हो गए थे। जैसे मैं अगर यहाँ पे बात करता हूं तो ये जो इन-, अ, हमारे पास जो इंटीग्रेटेड चिप्स थी तो ये मीडियम स्केल इंटीग्रेशन पे काम करते थे या फिर स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन पे काम करती थी। ये जो इंटीग्रेशन थी वो थी एसएसआई स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन या फिर मीडियम स्केल इंटीग्रेशन, ठीक है। कि कुछ चिप्स को, अ, कुछ, अ, ट्रांजिस्टर्स को इंटीग्रेट किया है, लेकिन यहाँ पे जो माइक्रो प्रोसेसर बने, ये रहे जी माइक्रो प्रोसेसर आपके सामने है। तो इसमें क्या है कि काफी मिलियंस ऑफ ट्रांजिस्टर्स को इंटीग्रेट किया गया था, तो उनको क्या बोल दिया गया, माइक्रो प्रोसेसर्स, ठीक है। और ये वीएलएसआई क्या होता है, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। ये इंटीग्रेशन जो है वो काफी लार्ज स्केल पे, वेरी लार्ज स्केल पे करी गई है, ठीक है। इसमें जो मेमोरी थी वो बहुत ज्यादा होनी शुरू हो चुकी थी as compare to third generation. आप भी अगर देख रहे होंगे तो लगभग, अ, दो सौ जीबी, तीन सौ जीबी, पाँच सौ जीबी तक मेमोरी इसमें आ जाती थी, ठीक है, हाई कैपेसिटी, ठीक है। तो मैग्नेटिक मेमोरी का भी यूज होना शुरू हो चुका था फोर्थ जनरेशन तक। जैसे कि हमारी हार्ड डिस्क ड्राइव्स होगी तो उनका ऑप्टिकल मेमोरी है, मैग्नेटिक मेमोरी है, इसका यूज होना शुरू हो चुका था फोर्थ जनरेशन में, ठीक है। देन आफ्टर अगर हम बात करें स्पीड की, तो इसकी स्पीड बहुत ज्यादा थी, देखो थर्ड जनरेशन से, थर्ड जनरेशन से, ठीक है, फास्टर देन थर्ड जनरेशन बोला मैंने कि थर्ड जनरेशन से तो बहुत ज्यादा स्पीड थी इसकी, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें लैंग्वेजेस की, तो और भी हाई लेवल लैंग्वेजेस इंट्रोड्यूस हुई यहाँ पे, जैसे जावा, जावा हो गया, ओरेकल हो गया, ठीक है, इसके अलावा पीएचपी है, ये सारी फोर्थ जनरेशन में ही इंट्रोड्यूस हुई थी, ठीक है। जो हम आज के टाइम पे यूज करते हैं पाइथन वगैरह, वो सारी फोर्थ जनरेशन में ही है, ठीक है। और इसमें जो हमारे पास एग्जाम्पल्स है कंप्यूटर की, दैट इज पेंटियम सीरीज। आपने इंटेल के प्रोसेसर्स के बारे में सुना होगा, P two, P three, P four, that is Pentium. या आपने कभी ना कभी यूज भी किए होंगे अपनी रेगुलर लाइफ में, जो आज से अगर आप 10-15 साल पहले चले जाओ, मतलब 12-13 साल पहले चले जाओ, ज्यादा नहीं, 2008-9 की अगर मैं बात करता हूं, तो जो, जो घर में कंप्यूटर होते थे वो पेंटियम सीरीज के होते थे, Pentium 2, Pentium 3, Pentium 4, dual core, Quadro dual, all are the examples of fourth generation computers, ठीक है। इसमें मल्टीमीडिया का भी शुरुआत होना शुरू हो चुका था, जैसे गाने सुन सकते हो, मूवीज देख सकते हो, ये पहले नहीं था, ये पहले चीजें नहीं होती थी, ठीक है। और लास्ट जनरेशन की अगर हम बात करें तो ये हमारा फ्यूचर है, ठीक है, ये हमारा फ्यूचर है, ठीक है। मतलब आज भी कुछ जो कंप्यूटर्स है वो फिफ्थ जनरेशन के हैं और फ्यूचर में भी यही टेक्नोलॉजी हमारी रहने वाली है। इसमें जो इंटीग्रेशन है वो होएगी यूएलएसआई, यानी कि अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, बहुत हाई लेवल पे इंटीग्रेशन होगी, जिससे उसकी स्पीड भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, वेरी फास्ट, बहुत ज्यादा स्पीड इसकी बढ़ जाएगी, ठीक है। और इसकी जो मेमोरी कैपेसिटी होगी, आप देख ही रहे हो ना कि मेमोरी दिन ब दिन बढ़ते जा रही है। आज से पांच साल पहले 512 जीबी बहुत बड़ा होता था, आज के टाइम पे नॉर्मल कंप्यूटर भी वन टीबी का है, है ना, नॉर्मल कंप्यूटर वन टीबी की मेमोरी देता है आपको, ठीक है। तो स्पीड भी ज्यादा और हमारे पास इसकी मेमोरी भी ज्यादा, ठीक है। इसके अलावा इसमें जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं आज तक जितनी भी है वो सारी हैं। इसके अलावा न्यूरल नेटवर्क्स, अब न्यूरल वर्ड आया है न्यूरोलॉजी से, यानी कि स्टडी ऑफ ब्रेन, ब्रेन से आया है न्यूरल वर्ड, ठीक है। यानी कि ब्रेन के साथ आप क्या कर सकते हो, आपके ब्रेन के साथ ही इंटीग्रेट हो जाएगा ये। जैसे हम बोलते हैं ना, एक नॉर्मल एग्जांपल देता हूं मैं, एआई की एग्जांपल लेके चलता हूँ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। तो जो भी हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज करते हैं, हम सिर्फ बोलते हैं तो आउटपुट आनी शुरू हो जाती है। जैसे सिरी है, है ना, जैसे और भी एंड्रॉइड में भी है, हेलो गूगल, ओके गूगल, जो भी हम बोलते हैं, ठीक है, क्रोम क्रोमा करके ऐसे कुछ और भी बहुत सारे इसमें फीचर्स होते हैं जो आपके न्यूरल नेटवर्क के साथ इंटीग्रेटेड होते हैं, मतलब कि आपके दिमाग के साथ ही वो चल जाते हैं, ठीक है। तो वो फिफ्थ जनरेशन में आना शुरू हो चुका था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड रोबोटिक जो टाइप्स ऑफ कंप्यूटर है, जितने भी एआई होंगे इन फ्यूचर वो सारे फिफ्थ जनरेशन में काउंट किए जाएंगे, ठीक है। तो इन सारी जनरेशन से हमने सीखा क्या, अगर इसका क्रक्स देखें तो क्रक्स क्या था कि स्टार्टिंग में साइज बहुत बड़ा था कंप्यूटर्स का, जैसे जैसे जनरेशन इंक्रीज होती गई, बढ़ती गई, नेक्स्ट आप चलते गए हम, जो साइज था कंप्यूटर का वो छोटा होता गया, ठीक है, स्पीड ज्यादा होती गई, ठीक है, इसके अलावा मेमोरी जो है वो ज्यादा होती गई, ठीक है। तो काफी अपग्रेड इस तरीके से आपको मिलते गए। तो तीन चीजें हैं, साइज, Over the period of time कम होता जा रहा है, speed over the period of time increase होती जा रही है, रिलायबिलिटी इंक्रीज होती जा रही है, मेमोरी कैपेसिटी भी इंक्रीज होती जा रही है, ठीक है। तो इन सारे कंप्यूटर्स के बारे में आई होप आप सभी को पता हो, आ, समझ आ गया होगा। अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हो, आपको उसका रेजोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एक इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ और शेयर करना चाहता हूं कि जो बैच है JOAIT का वो आज से शुरू हो चुका है, सेकेंड ऑफ जून आज से ये बैच शुरू हो चुका है। आप इस बैच को एनरोल कर सकते हो दोस्तों। इसमें हम आपको 180 प्लस वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड करवाएंगे जो आपका सारा सिलेबस कवर करेंगे। ज्यादा फोकस हमारा कंप्यूटर लैंग्वेज पे ही रहने वाला है। Over the over the course आपको 5000 प्लस क्वेश्चंस मिलेंगे। क्लास क्लास मटेरियल नोट्स और मटेरियल जो है वो आपको पीडीएफ के थ्रू प्रोवाइड करवाया जाएगा। डेली आपके प्रैक्टिस असाइनमेंट्स होंगी और वीकली आपके सैटरडे को डाउट सेशन होने वाले हैं। और हर संडे को जो भी आपने लास्ट फाइव टू सिक्स डेज में पढ़ा है, लास्ट वीक जो भी आपने पढ़ा है, उसके आपको एक टेस्ट प्रोवाइड करवाया जाएगा, ठीक है जी। इसके अलावा जब कोर्स हमारा खत्म होगा तो आपको एक फुल लेंथ टेस्ट सीरीज दी जाएगी, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप इस बैच को अवेल कर सकते हैं, ठीक है। Batch-2, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ही दे दूंगा। तो आज से ही ज्वाइन करिए दोस्तों, क्योंकि आज ही शुरू हुआ है। तो over the over the period of three months आपका पूरा सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा, वीकली आपकी इवेल्युएशन भी हो जाएगी और आप टेस्ट सीरीज देके अपने आप को एक सिक्योर पोजीशन पे लेके आ सकते हो कि हाँ अब मेरा JOAIT का पेपर क्लियर हो सकता है। तो दोस्तों यही था आज की क्लास का मेन ऑब्जेक्टिव। आई होप आप सभी को समझ आ गया होगा, generationofcomputer आप सभी को क्लियर हो गए होंगे। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो JOAIT की तैयारी कर रहे हैं, और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you very much.